हमारा इंटरनेट कंसेप्ट है, थर्ड लेक्चर है इसका। तो आज का टॉपिक है डोमेन नेम। तो डोमेन नेम क्या होता है? जब भी हम वेब ब्राउज़र पे सर्च करते हैं तो हम डोमेन नेम को यूज़ करते हैं। डोमेन नेम मीन्स कि हर यूज़र जो डोमेन नेम का यूज़ करता है, क्योंकि डोमेन नेम क्या है, एक नेम है जो अल्फ़ाबेटिक होता है, उसको याद रखना ईजी होता है। पर अगर इसके कंपेयर में आईपी को याद करना हो तो आईपी एड्रेस को हम याद नहीं रख सकते हैं। जैसे कि हमारे पास आईपी एड्रेस यहाँ पे दिया हुआ है one nine eight dot one zero five dot two three two dot four. तो इसको हम डायरेक्टली याद नहीं रख सकते। तो हमेशा जब भी यूज़र होता है तो वो क्या रखता है, डोमेन नेम को याद करता है। तो जैसे कि यहाँ पे हमने एग्जांपल दी है W W dot example dot com. तो ऐसे ही हमारे पास फेसबुक हो गया, यूट्यूब हो गया, गूगल हो गया, तो जितने भी हम ये डोमेन नेम यूज़ करते हैं तो डोमेन नेम को ये कन्वर्ट करता है आईपी एड्रेस में, ट्रांसलेट करता है, जिससे ये कम्युनिकेट कर सकता है। एग्जाम्पल जैसे कि हमने ये एग्जाम्पल ली एग्जाम्पल डॉट कॉम, ये हमारा डोमेन नेम है। डोमेन नेम यहाँ से जाएगा रूट सर्वर में, तो रूट में रूट से पहले ये रिवर्सिव करेगा, जहाँ पे क्या गया इसको प्रोसेस को करने के लिए। उसके बाद यहाँ पे जाएगा नेक्स्ट आगे रूट वाइज ये डिवाइड हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे इसका बर्डन ना हो, रूट इसका ट्रैफिक जो खाली रहे, उस कारण फिर ये यहाँ फिर रूट वाइज डिवाइड हो जाता है हायरार्किकल स्ट्रक्चर में। फिर ये डॉट ओ आर जी आ गया, डॉट कॉम आ गया, फिर इसमें dot E D E D U हो सकता है, एजुकेशन हो सकता है, डॉट जी ओ वी हो सकता है, तो गवर्नमेंट सेक्टर के लिए। तो ये क्या करे, उसके बाद ये ऑथेंटिकेटिव करवाएगा, उसके बाद फिर बस ओके ये हमारा यहाँ पे इसमें फीडबैक देगा। तो कहने का मतलब है कि ये हमारा जो है हायरार्किकल स्ट्रक्चर फॉर्म में हमारी जो है प्रोसेस चलता है, तब जाकर हमें ये रिजल्ट देता है। तो हम यूज़ करते हैं सिंपल में डोमेन नेम को ही, ना ही हम आईपी एड्रेस को यूज़ करते हैं। तो ये था हमारा डोमेन नेम। नेक्स्ट है हमारे पास ईमेल कम्युनिकेशन क्या होता है। तो ईमेल कम्युनिकेशन शॉर्ट फॉर्म में उसको बोलते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स मेल। तो इलेक्ट्रॉनिक्स मेल क्या है, किसके लिए यूज़ होती है, transmission message over communication network. तो हमने कम्युनिकेशन करने के लिए हम इसको यूज़ करते हैं। कोई भी मैसेज यूज़ करना हो, मीन्स कि इलेक्ट्रॉनिक मैसेज सेंड करने हो, कोई डाटा इन्फॉर्मेशन सेंड करनी हो, तो हम इसके थ्रू, इसके द्वारा हम इसको डाटा डाटा फाइल्स को भी सेंड कर सकते हैं, जो हमारे सिस्टम में स्टोर हो या फ़ोन के थ्रू करना हो तो फ़ोन में भी हम इजीली वे से इसको यूज़ करते हैं। क्योंकि कॉमनली हमारे फ़ोन में तो बिना ईमेल के तो हमारा जो फ़ोन है वर्क करता ही नहीं है ऑनलाइन, जिसके जिसको हम ईमेल बनाने के बाद ही यूज़ कर सकते हैं। तो उस कारण उस ईमेल को हम डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं अपने daily data sending receiving purpose के लिए भी। तो नेक्स्ट है हमारे पास इफेक्टिव ईमेल कम्युनिकेशन पॉइंट्स, जो हम की ईमेल के हम कैसे इफेक्टिव बना सकें। तो पहले हमारा पॉइंट क्या होना चाहिए, बी क्लियर होना चाहिए, ना ही कि उसमें कोई डाउट हो कि हम किस पर्पज़ के लिए इस मैसेज को सेंड कर रहे हैं। उसके बाद हमारा जो है ईजिली वे से उसमें पॉइंट्स यूज़ होना चाहिए। फिर उसमें क्लियर क्लियर होना हमारा सब्जेक्ट पर मैटर क्लियर होना चाहिए कि हम सब्जेक्ट जिस सब्जेक्ट पे हम टॉप डॉक्यूमेंट्स को सेंड कर रहे हैं या इन्फॉर्मेशन सेंड कर रहे हैं तो उस सब्जेक्ट का मैटर लिखें, जिससे क्या है कि हम ईजी से उस मैटर को जो आगे जिस रिसीवर है उसको समझ आए कि किस मैटर पे। उसके बाद हमने ध्यान रखना है ग्रामेटिकल स्पेलिंग में इसमें कोई प्रॉब्लम ना हो, उसमें हमें बिल्कुल अटेंशन रहना है। उसके बाद हमें ध्यान में रखना है कि हमारे कि ईमेल नेवर प्राइवेट, कि उसमें हम कोई प्राइवेट डाटा नहीं रख सकते। उसके बाद है put your mind put your main points sorry at the beginning. तो हमने बिगिनिंग में इसके जो पॉइंट्स हैं उसको मेन पॉइंट्स को देखना है कि क्या क्या उसके पॉइंट्स हैं, उसके पॉइंट्स के अकॉर्डिंग ही इसको हमने डाटा को अरेंज करके उस ईमेल को सेंड करना है। तो आगे नेक्स्ट हमारा टॉपिक है introduction to video chatting tools and social networking concept. तो इंट्रोडक्शन मीन्स कहने का जो वीडियो चैटिंग है तो ये तो नॉर्मली हम यूज़ करते रहते हैं और हर कोई स्टूडेंट्स और कोई भी जो आज की जो जनरेशन है तो सोशल नेटवर्किंग का और वीडियो चैटिंग का तो मोस्टली यूज़ कर ही रही है। <coughs> तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग टूल कौन कौन से हो गए? Web based video chat application that allow user anywhere in the world to join real time stream video chat rooms. तो जैसे कि हमारे पास रियल टाइम वीडियो चैटिंग हम कर सकते हैं, कहीं भी किसी वर्ल्ड के किसी भी कोने में हो तो वो उसमें वहाँ से इसको कॉल करके वीडियो चैटिंग कर सकता है और real time face to face वो कम्युनिकेट कर सके थ्रू वीडियो चैट के थ्रू। तो उसमें नेक्स्ट क्या है, this points is similar to social networking. तो यही पॉइंट जो हमारे सिमिलर हैं सोशल नेटवर्किंग, क्योंकि वही चीज़ें वही यूज़ हो रही हैं सोशल नेटवर्किंग साइट्स में that allow web based video conferencing. तो हम इसमें अलो कर सकते हैं web based video conferencing means की एक एक हम इकट्ठे कॉन्फ्रेंस में कॉल एक दूसरे को कर सकते हैं। Conference means video con video calling भी हो सकती है और उससे हम इकट्ठे ग्रुप में कोई भी डाटा शेयर करना हो, कोई इन्फॉर्मेशन शेयर करनी हो, जैसे कि हम आजकल जैसे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू लेक्चर डिलीवर हो रहे हैं, तो ये सारा हम इसके थ्रू कर सकते हैं सोशल नेटवर्किंग पे। The user also have the option of sending videos message to other user. तो हम इसमें क्या ऑप्शन भी है हमारे पास वीडियो को सेंड करना हो दूसरे यूज़र को, तो हम थ्रू मैसेज से इसको भी सेंड कर सकते हैं। Thank you so much इस लेक्चर को के बाद हमारा नेक्स्ट लेक्चर आएगा वेब डिज़ाइन पे। तो प्लीज़ कहीं किसी टॉपिक में या किसी भी क्वेश्चन में या किसी भी पॉइंट्स में कोई एरर हो, डाउट हो तो कमेंट करें। कमेंट्स करने से मुझे पता चलेगा कि आ, कहीं प्रॉब्लम है और मैं उस चीज़ को इम्प्रूव करने की कोशिश कर पाऊँ। Thanks you thank you so much again.